Hello children, welcome back to my channel. आज का हमारा टॉपिक, जैसे कि आप देख ही सकते हैं, आज का हमारा टॉपिक है फॉर्म्स ऑफ वाटर, यानी आज हम पढ़ेंगे पानी के रूपों के बारे में। किसके पढ़ेंगे? पानी के रूपों के बारे में। So there are three forms of water. सबसे पहली चीज़ आपको ये पता होना चाहिए, जो पानी है उसके क्या है, तीन रूप हैं। वो कौन-कौन से हैं? Solid, liquid and gas. Solid, ice is the example of solid. तो सॉलिड का एग्जाम्पल क्या है? Ice. Water is the example of liquid and waterwapour is the example of a gas. और ये तीनों ही क्या है, एक दूसरे में चेंज हो सकते हैं। ठीक है, जैसे solid can change into liquid, liquid can change into gas. ठीक है, तो ये तीनों ही क्या है, एक दूसरे में चेंज हो सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने बताया कि आपको ice is the example of solid. Solid आपको पत-, आइस पता है क्या होती है, जो बर्फ़ जो आप फ्रीजर में, उम, जमाते हैं। सेकेंड इज waterWater आपको पता है जो आप डेली पानी पीते हैं। Third is watervapour. Watervapour को समझते हैं सबसे पहले, काफ़ी बच्चों को नहीं पता होता है कि watervapour क्या है। Watervapour is the gaseous form of water. ठीक है, तो सबसे पहले watervapour को समझते हैं। Heat changes water into tiny drops of water called watervapour. मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाऊंगी। ठीक है, जब आप पानी को गर्म करने रखते हैं गैस पे तो उसे क्या मिलती है? हीट, गर्माहट मिलती है। ठीक है, तो जब पानी गर्म होता है तो उसे थोड़ी देर में आप देखते हो ना कि स्टीम निकलने लगती है, that is called watervapour. जो धुआं जैसा बोलते हैं, जिसको स्टीम बोलते हैं, तो that is called watervapour. जो भाप निकलती है पानी से जब पानी गर्म होता है उसे हम बोलते हैं watervapour. Is that clear? पानी को गर्म करने से जब उसको हीट मिलती है पानी को, और पानी से जो भाप निकलती है, स्टीम निकलती है, उसको हम क्या बोलते हैं? watervapour.